Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, staff nurse की एक और वैकेंसी की अपडेट के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। और फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे आपको बता दें कि ये जो वैकेंसी रहने वाली है ऑल इंडिया वैकेंसी है, तो ये बहुत ही अच्छी अपडेट आप सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे रहने वाली है कि ये जो वैकेंसी निकाली गई है ऑल इंडिया, यानी आप किसी भी स्टेट से हों, किसी भी राज्य का आपका रजिस्ट्रेशन हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, ये जो वैकेंसी निकाली गई है StaffNurse की क्रिटिकल केयर यूनिट के अंतर्गत ये वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। तो ये फ्रेंड्स, इसकी पूरी अपडेट हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। सबसे पहले बताएंगे कि ये वैकेंसी निकाली कहाँ से गई है, नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, अप्लीकेशन की लास्ट डेट क्या रहेगी, अप्लीकेशन की फ़ीस क्या रहेगी, इन सब की जानकारी आपको हम इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं डायरेक्टली अपडेट पर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी निकाली गई है broadcast engineering consultants India limited की तरफ से ये वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। यानी कि जो ये वैकेंसी निकाली गई है BECIL की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है और इसका एडवर्टीजमेंट नंबर आप ऊपर देख सकते हैं, फाइल नंबर दिया गया है यहाँ पे और डेट आप देखते हैं चार दस दो हज़ार चौबीस की अपडेट है। तो चार अक्टूबर को ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। तो बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी यहाँ पे आई है। BECIL की तरफ से वैकेंसी रहने वाली है और वैकेंसी एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे आप देख सकते हो, वो फाइल नंबर दिया गया और एडवर्टीजमेंट नंबर इसका क्या है फोर एट नाइन यहाँ पे इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है। ये ऑफलाइन मोड में यहाँ पे आप लोगों से एप्लीकेशन फॉर्म मांगे गए हैं। तो यहाँ पे जो आपको फॉर्म फिल करना है वो ऑफलाइन मोड में यहाँ पे फॉर्म आपका रहने वाला है। तो इसके लिए आपको ऑनलाइन नहीं करना, ऑफलाइन इसका फॉर्मेट दिया गया होगा, इसका जो फॉर्मेट दिया गया उसी में आपको अपना डिटेल्स फिल करके सारे डॉक्यूमेंट लगा के यहाँ पे भेजना होगा। तो ये जो वैकेंसी रहने वाली है ये कहाँ रहेगी, यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो इसकी पोस्टिंग होगी वो रहेगी office of Chittaranjan national cancer institute C N C I Kolkata में वैकेंसी रहेगी, कोलकाता में आपकी पोस्टिंग होगी। तो ये तो आपकी हो गई इन्फॉर्मेशन सबसे पहले। अब चलते हैं वैकेंसी की अपडेट की तरफ। तो जो वैकेंसी निकाली गई है इसमें आप देख सकते हैं क्रिटिकल केयर यूनिट के अंतर्गत ये वैकेंसी रहने वाली है। डिपार्टमेंट का नेम आपका जो रहेगा वो क्रिटिकल केयर यूनिट है। StaffNurse की पोस्ट रहेगी क्रिटिकल केयर में। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो दस वैकेंसी यहाँ पे निकालेंगे, दस पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात कर ले तो यहाँ पे आप जैसे क्वालिफिकेशन दिया गया है आपका, जो क्वालिफिकेशन दिया गया है वो है आपका B S C oblique M S C nurse in nursing with minimum one year of experience in critical care unit और G N M with two years experience in the critical care unit. तो यहाँ पे आपने अगर बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, एमएससी नर्सिंग कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, पीबीबीएससी भी अगर कर रखा है आपने तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, साथ में अगर जीएनएम कर रखा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए क्रिटिकल केयर यूनिट में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और जीएनएम वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो दो साल का एक्सपीरियंस उनका होना चाहिए क्रिटिकल केयर यूनिट में, यानी कि बीएससी, एमएससी और पीबीबीएससी अगर आपने किया है तो एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, और अगर जीएनएम किया है तो दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे आपका मांगा गया है। अब इसके बाद यहाँ पे इसकी सैलरी की बात करें तो तीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी रेम्यूनरेशन के तौर पे, और चार हज़ार रुपये क्रिटिकल केयर अलाउंसेज जो है आपको वो मिलेगा। इस तरह से थर्टी फोर थाउजेंड आपकी ये वैकेंसी यहाँ पे, सॉरी सैलरी आपकी जो है थर्टी फोर थाउजेंड यहाँ पे रहने वाली है। चौंतीस हज़ार सैलरी आपको यहाँ पे पर मंथ दी जाएगी, यानी कि तीस हज़ार पर मंथ आपको सैलरी और चार हज़ार अलाउंस जो मिलेगा वो आपको मिलेगा। अब यहाँ पे जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे, जो आपका ऑफलाइन फॉर्म है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं candidates who have applied for the above post have to send the scanned copy of all documents to the email ID. तो यहाँ पे एक ईमेल आईडी दी गई है recruitment dot C N C I K at the rate Gmail dot com. इस ईमेल आईडी पे आपको फॉर्म भेजना है। इस पोस्ट के लिए जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना है, scanned copy of all documents यहाँ पे आपको भेजना, इस ये इस ईमेल आईडी पे आपको सेंड करना होगा। और इसकी हार्ड कॉपी भी जो B E I B E C I L का एड्रेस नीचे दिया गया उस पर आपको भेजना होगा, यानी कि सॉफ्ट कॉपी आपको इस ईमेल आईडी पे भेजना है सारे डॉक्यूमेंट्स की, और हार्ड कॉपी भी आपको यहाँ पे भेजना होगा। तो कहाँ पे भेजना इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। अप्लीकेशन आपका ऑफलाइन मोड में है, ये आपको पहले बता दिया गया। अब यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, आप देख सकते हैं broadcast engineering consultants India limited B E C I L B E C I L C I L Bhawan C fifty six oblique eight dash seventeen sector sixty two Noida two zero two zero one three zero seven U P. ये इसका एड्रेस है। यहाँ पे आपको फॉर्म यानी कि जो इसकी हार्ड कॉपी जाएगी वो यहाँ पे आपको भेजना है इस एड्रेस पे, और जो सॉफ्ट कॉपी होगा उस ईमेल आईडी पे भेजेंगे तो भी आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे। तो दोनों तरह से आपको यहाँ पे भेजना होगा। और जो हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी भेजेंगे, हार्ड कॉपी के ऊपर आपका एडवर्टीजमेंट नंबर और पोस्ट का नाम भी पड़ा होना चाहिए, और एज क्वालिफिकेशन वगैरह नीचे अभी आपको बता दी जाएंगे कितनी क्या रहने वाली है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, इसको एक बार रीड ज़रूर कर लें। ये पीडीएफ आपको हम ग्रुप में भी प्रोवाइड कर देंगे अगर आपको चाहिए हो। अगर आप खुद से डाउनलोड कर लेते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ हम ग्रुप पे भी प्रोवाइड कर देंगे। तो ये हो गई आपकी डिटेल। अब इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है इस एप्लीकेशन फॉर्म की, वो रखी गई है पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस। तो पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस तक आप यहाँ पे फॉर्म को भेज सकते हैं, यानी पंद्रह अक्टूबर तक आप फॉर्म यहाँ पे भेज सकते हैं। तो अभी आपके पास अवसर है, आप अभी इसको भेज सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन के साथ जो डॉक्यूमेंट लगेंगे आपके एप्लीकेशन के साथ, वो आपके देख सकते हैं एजुकेशनल आपके प्रोफेशनल सर्टिफिकेट्स, यानी कि जो आपकी शैक्षणिक योग्यताएँ हैं वो आपकी होनी चाहिए। प्रोफेशनल योग्यताएँ जो हैं वो आपकी लगेंगी, मार्कशीट्स वगैरह जो भी हैं वो लगेंगी, सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन वगैरह, टेंथ की मार्कशीट लगेगी, कास्ट सर्टिफिकेट आपका लगेगा, वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, पैन कार्ड, आधार कार्ड और कॉपी ऑफ ESIC वगैरह या EPF अगर आप पहले कहीं अप्लीकेबल थे यानी कि जॉब करें तो, तो उसकी कॉपी भी आपकी लगेगी। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके साथ हों, आपको उसमें लगाने हैं। फ़ोटो वगैरह का जो भी होगा वो भी आपको यहाँ पे लगाना होगा। तो ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। Documents shall be self attested photocopies, तो सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी आपके यहाँ पे लगेंगी। तो इन सबको लगा के आपको फॉर्म के साथ भेजना होगा। फिर यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी जो है उस पर आपको ये सब चीज़ें भेजी जाएंगी। आपका जो आगे का फर्दर प्रोसेस होगा ईमेल आईडी पर या फिर आपके मोबाइल पे भेजा जाएगा और आपकी ईमेल आईडी चलती हुई होनी चाहिए। अब यहाँ पे जो आपको बता दें डिमांड ड्राफ्ट, जो एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ के डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से जमा होगा। डिमांड ड्राफ्ट किसके नाम से बनेगा? Broadcast engineering consultant India limited Noida के नाम से ये डिमांड ड्राफ्ट बनेगा। जनरल, ओबीसी, एक्स सर्विसमैन और वोमेन के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। S C, S T, E W S और पी एच कैंडिडेट्स के लिए दो सौ पंचानवे रुपये यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। तो ये दोनों तरह के सभी कैटेगरी के लिए जो डिमांड ड्राफ्ट बनेगा वो यहाँ पे बता दिया गया है। तो इसकी इन्फॉर्मेशन भी इसमें अच्छे से दी दी गई है। ये सारी चीज़ें दी गई हैं। अब यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एडवर्टीजमेंट नंबर डालना है आपको, रजिस्ट्रेशन नंबर जो फाइल दिया गया वो सब आप कोई आपको नहीं डालना है, ये ऑफिस यूज में रहेगा, इसमें आपको कुछ नहीं भरना है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना फ़ोटो आपको लगाना है। उसके बाद यहाँ पे अपनी डिटेल्स फिल करनी है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको फिल करना है। कैपिटल लेटर में आपको यहाँ पे देख सकते हैं फॉर्म फिल करना है, साफ साफ मिलेगा fill form in only capital letters. तो कैपिटल लेटर में फॉर्म फिल करना है, सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल में आपको फिल करना होगा। उसके बाद जो ऊपर एड्रेस मैंने आपको बताया था उस एड्रेस पे आपको भेज देना है। ये एड्रेस यहाँ पे दिया गया है, इस एड्रेस पे आपको भेजना होगा फॉर्म। ये एड्रेस यहाँ पे दिया गया, आप देख सकते हैं broadcast engineering consultants India limited E B E C I L भवन नोएडा को ये फॉर्म आपको भेजना होगा। तो फ्रेंड्स ये पूरी अपडेट मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दी है। I hope ये वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। ऑल इंडिया वैकेंसी है तो आप किसी भी स्टेट से हो, किसी भी राज्य से हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।